Hello Traders, सीमेंस को आज के दिन हमने ट्रेड किया था एंड एक कैंडल है, जब लास्ट टाइम प्राइस ने अपना एक लाइफ टाइम हाई लगाया था थर्टीन दिसंबर 2021 को सीमेंस का वही एक लाइफ टाइम हाई था। प्राइस ने तब से उस हाई को ब्रेक नहीं किया, बट कल का जो trading सेशन था, ये वाली कैंडल और आज की ये वाली कैंडल, इन दोनों ने ही कोशिश की थी, यानी कि कल हम कह सकते हैं कि कोशिश की थी प्राइस ने एक नया लाइफ टाइम हाई लगाने की जो लगा भी, बट प्राइस सस्टेन हुआ, प्राइस नीचे की तरफ आ गया। लेकिन कल प्राइस ने जहां से अप साइड की तरफ एक रेजिस्टेंस लिया था, यहाँ पर हम बार बार बोल रहे थे आपसे कि सिर्फ और सिर्फ बाइंग देखिएगा, शॉर्ट सेलिंग मत देखिएगा। TELEGRAM CHANNEL पर भी हम लगातार पोस्ट कर रहे थे, बट देखिए प्राइस में जिस जगह से हमें बाइंग के लिए बोला था वहाँ पर वो रिजेक्ट होकर के नीचे की तरफ गिर गई थी। तो कल पूरे दिन प्राइस अपसाइड की तरफ नहीं गया, लेकिन आज प्राइस एग्जैक्ट उसी लेवल से अपसाइड की तरफ गया और एक अच्छा खासा इसने हाई लगाया। हमने जो इसके अंदर मूव कैप्चर किया था 1.5 या फिर 1.87% का इसके अंदर हमने पूरा मूव कैप्चर किया, तो एक अच्छा एक डिसेंट सा प्रॉफिट हमने सीमेंस के अंदर आज निकाला। सबसे पहले यहाँ पर अपनी ट्रेड बुक हम लोग ओपन कर लेते हैं। तो लॉगिन करते हैं इसके अंदर, एस्प्रेसो, ओके, प्री लॉगिन है, सो वन क्लिक में लॉगिन हो जाएंगे हम लोग। एंड यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे अपनी ऑर्डर बुक। ऑर्डर बुक में आप देखेंगे ऑल ओवर जो हमारी टोटल क्वांटिटीज़ हैं 480 क्वांटिटीज़ के साथ हमने प्राइस के अंदर सीमेंस में अपनी एक बाइंग पोजीशन एक्टिव की थी 2578.65 पर एक बाइंग पोजीशन बनाई थी। स्टॉप लॉस जो लगाया था 2572.40 पर हमारा स्टॉप लॉस लगा हुआ था। इसको एक बार फिर से रिफ्रेश कर लेते हैं एंड परफेक्ट। एग्जिट जो हमने इसके अंदर से अपनी की थी 2620.40 पर हमारी जितनी भी क्वांटिटीज़ थी सारी की सारी हमने अपनी स्क्वायर ऑफ कर दी थी। बट स्क्वायर ऑफ होने के बाद में भी ये स्टॉक उतना ही चला जितना हमने इसके अंदर मूव कैप्चर किया था। ओवरऑल जो हमारा आज का प्रॉफिट है ट्वेंटी थाउजेंड प्लस फोर्टी रुपीज़ का हमारा प्रॉफिट है, ट्वेंटी थाउजेंड के अराउंड। एंड एक काफ़ी अच्छा मूवमेंट हमें सीमेंस ने दिखाया। देखिए इस, अ, सीमेंस को जो आज के दिन हमने ट्रेड किया था, Confirm Candle Trading Strategy हमारी जो है उसके थ्रू हमने प्राइस को ट्रेड किया था। एंड यहाँ पर जो सबसे बड़ी हमें कंफर्मेशन मिलती है वो volume कैंडल्स के थ्रू मिलती है कि वॉल्यूम्स में देखना होता है, यहाँ पर हम लोग बाइंग साइड में जा सकते हैं फिर सेलिंग साइड में। अभी आगे चल करके एक एक पॉइंट हम इसका क्लियर करेंगे आप लोगों को। सो इसको डे टाइम फ्रेम पर एक बार देखिए। देखिए डे टाइम फ्रेम पर प्राइस के अंदर के जो मूवमेंट्स हैं ये लास्ट कई दिनों से हमको अपसाइड की तरफ के ही दिख रहे हैं, जो कि आज भी प्राइस ने हमको जो मूवमेंट दिखाया अपना day life time high break करने के बाद में भी प्राइस ने एक अच्छा मूवमेंट हमें दिखाया, एक बड़ा मूवमेंट दिखाया। सो अब हम लोग हायर टाइम फ्रेम पर चलेंगे एंड एक एक चीज़ को देखने की कोशिश करेंगे। हमारा lower time frame, higher time frame की प्राइस एनालिसिस हमारी क्या थी एंड मनी मैनेजमेंट हमारा ओवर क्या था। पीछे बच्चे खेल रहे हैं, शायद इसकी आवाज़ आप लोगों को आ रही होगी। सो, चलते हैं सीधे हम लोग अपने charts के ऊपर, इसको one by one and tick by tick clear करने की कोशिश करते हैं। सो वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा एंड अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कीजिएगा। थैंक्स।
बिल्कुल नेकेड चार्ट है ये डे टाइम फ्रेम का सीमेंस का। अभी हम अगर आपसे ये कहें कि प्राइस ने जब ये वाला अपना लो लगाया था, इसके बाद में जब प्राइस अप साइड की तरफ जाने लगा तो हमें सिर्फ और सिर्फ इसके अंदर बाइंग देखनी चाहिए। क्यों बाइंग देखेंगे, ऐसा क्यों है कि हम इसके अंदर बाइंग ही देख रहे थे, सेलिंग नहीं देख रहे थे? टेलीग्राम पर भी जैसा भी हमने आपसे कहा कि सिर्फ और सिर्फ हम इसके अंदर बाइंग देख रहे थे, सेलिंग नहीं देख रहे थे, सेलिंग करनी ही नहीं है, सिर्फ और सिर्फ जो हमें देखना तो प्राइस में अप साइड के ब्रेकआउट देखना, वहाँ से सेलिंग करनी। देखिए दो रीजन है इसके पीछे के। सबसे पहला, एक तो सबसे सिंपल जो सभी लोग कर देते, बहुत ईजी है, एक तो ये trend लाइन, trend लाइन के ब्रेकआउट हो जाने के बाद में प्राइस के अंदर के मूवमेंट्स देखिए। जब से प्राइस ने हमारे इस वाली रेंज को ब्रेक किया अप साइड की तरफ, इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ बाइंग हो रही है, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होते चले जा रहे हैं लगातार। अब यहाँ पर एक बात देखिए, यहाँ से लेकर के यहाँ तक अगर हम एक trend लाइन ऐड कर लेंगे तब मार्केट क्या करेगी। अभी देखिए हम volume को ऑफ कर देते हैं, अभी volume का कोई रोल प्ले नहीं करते हैं इसमें। बट यहाँ पर मार्केट ने क्या किया कि एक हाई लगाया और हाई लगा देने के बाद में प्राइस सीधे डंप कर गया नीचे की तरफ। ऐसा क्यों हुआ? यहाँ पर भी तो प्राइस ने एक हाई स्विंग हाई ब्रेक किया, इसको तो ऊपर निकालना चाहिए था जैसा कि अब की बार निकला था। अब की बार in the sense last time जब हम इसको देख रहे हैं, ये वाला स्विंग ब्रेक कर देने के बाद में प्राइस ऊपर चला गया, बट ये वाला स्विंग ब्रेक कर देने के बाद में एक फॉल्स ब्रेकआउट और प्राइस नीचे सीधे वो गिर गया। ये जो तरीके होते हैं, जो फॉल्स ब्रेकआउट का वीडियो हमने अपलोड किया था अभी कुछ दिन पहले, उसमें साफ साफ हमने बताया था आपको कि फॉल्स ब्रेकआउट कब हो रहा है। लाइक यहाँ पर प्राइस ने एक रेजिस्टेंस दिया, मतलब ब्रेकआउट दिया, दिखा दिया यहाँ से। अब प्राइस जब अप साइड की तरफ जा रहा है तो उसको कहीं ना कहीं से तो रेजिस्टेंस मिल सकता है ना। हमें ये देखना है कि हम अगर ब्रेकआउट करने जा रहे हैं किसी भी एक स्टॉक के अंदर, अगर हमें ब्रेकआउट trading करनी है, ब्रेकआउट वो कहाँ तक हो सकता है, हमें उसके एक लेवल्स ड्रॉ कर लेने हैं, एक्सपेक्टेड पॉइंट्स ड्रॉ कर लेने हैं कि ऐसा तो नहीं कि प्राइस ब्रेकआउट कर रहा है, हम तो देख रहे हैं प्राइस ब्रेकआउट के लिए, बट जैसे प्राइस ने ब्रेकआउट किया उसको वहां पर एक रेजिस्टेंस फेस किया प्राइस ने और फिर से नीचे गिर गया। ये चीज देख लेनी होगी। यहाँ पर ऐसा ही हुआ, प्राइस ने जैसे ब्रेकआउट दिखाया वो नीचे की तरफ गिर गया। हमारी रडार में ये था भी नहीं इस वक्त। अब हम देख रहे थे कि प्राइस ने यहां से देखिए एक ब्रेकआउट दिखाया, जो स्विंग हाई बना था सीमेंस का वो कहाँ था, ये वाली कैंडल हमारी। प्राइस में जब आप देखोगे थर्टीन्थ दिसंबर 2021 प्राइस ने एक स्विंग हाई लगाया था। हाई लगा देने के बाद में जैसे ही प्राइस ने हमारे इस trend को, इसको तो हटा देते हैं फिलहाल, जैसे इस लाइन को ब्रेक किया, प्राइस हमें कहां पर मिला अगेन 2576। याद होगा कल भी हमने यही वाला लेवल ड्रॉ करके आप लोगों के साथ शेयर किया था। अब देखिए फाइव मिनट, ये फर्स्ट ओवरव्यू हम बता रहे हैं कि अगर करना होता तो अभी इसके अंदर कोई volume का रोल प्ले नहीं है। लेकिन कल देखिए मार्केट ने क्या किया, यहाँ पर हमने बोला था कि एक काम कीजिएगा, सेलिंग मत कीजिएगा, सिर्फ बाइंग कीजिएगा। वहां से प्राइस फिर ऊपर गया ही नहीं, ये नीचे ही गिरा है। फिर से देखिए यहाँ से ये अपसाइड की तरफ जाने की इसने कोशिश की, यहाँ से ऊपर की तरफ गया, फिर से नीचे गिर गया। तो कल ही पूरे दिन गिरा, बट आज मार्केट ओपन होते ही देखिए आपको इसके अंदर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दिखेंगे। ये देख रहे हैं volume आई और प्राइस मेरा सीधे अपसाइड की तरफ इसने क्लोजिंग कर दी और फिर कल के रेजिस्टेंस को ब्रेक कर देने के बाद में प्राइस पूरे दिन आज अपसाइड की तरफ। ये तो पहली चीज हुई। अब डे टाइम फ्रेम पर आते हैं और प्राइस को बिल्कुल हाइड कर देते हैं, हमें अभी प्राइस को नहीं देखना है।
ठीक है, यहाँ पर आप एक काम करिए, एटीन्थ ऑफ मई के बाद में देखिए यहाँ पर कौन सबसे ज़्यादा है। क्या आपको यहाँ पर सबसे ज़्यादा सेलिंग दिख रही है फिर बाइंग दिख रही है? कि वॉल्यूम्स के अंदर सिर्फ बायर्स और सिर्फ सेलर्स नहीं होते, किसी भी एक कैंडल्स के क्रिएट होने में बायर और सेलर्स का दोनों का बराबर का कंट्रीब्यूशन होता है। ऐसा नहीं होता है कि इस कैंडल के अंदर सिर्फ और सिर्फ बाइंग हुई है, नहीं, बाइंग और सेलिंग दोनों ही हुई है, बट प्राइस जो क्लोज हुआ वो एक पॉजिटिव वे में क्लोज हुआ है, इसलिए कैंडल की जो कलर हो गया वो हमारा ग्रीन हो गया, फिर पॉजिटिव कलर हो गया किसी तरह का। यहाँ पर वही चीज़ हुई है, प्राइस अप साइड की तरफ गया, यानी कि पॉजिटिव कैंडल्स हमारी कितनी बन रही हैं, ज़्यादा हैं अगर हम कंपेयर करें निगेटिव कैंडल्स, तो ये हमारी पॉजिटिव कैंडल्स हैं। सबसे ज़्यादा जो हमारी कैंडल्स हैं वो पॉजिटिव कैंडल्स हैं। सेलर्स आए, volume कम हो रही है इनकी, सेलर्स की volume कम हो रही है, और यहाँ पर देखिए फिर से बायर्स ने अपनी वॉल्यूम्स की ब्रेकआउट कर दिए। फिर से देखिए सेलर आए बट वॉल्यूम्स कम हो रहे हैं, यहाँ पर देखिए बायर्स अपनी वॉल्यूम्स बढ़ा दिए, इंक्रीज कर दिए, लगातार वॉल्यूम्स आए। फिर देखिए दो बार हमारे सेलर आए, फिर अगेन बायर्स आए और उन्होंने एक बार में प्राइस का volume का जो volume है उसका ब्रेकआउट कर दिया। और फिर से देखिए सेलर, सेलर, यहाँ पर सेलर, बट जब बायर्स यहाँ पर एंट्री करें तो प्राइस के अंदर एक जंप आ रहा है। फिर से देखिए सेलर, और फिर से क्या हो रहा है, बायर्स। देख पा रहे हैं यहाँ पर कम कौन है, प्राइस नेगेटिव हो रहा है, यानी कि सेलर्स की जो क्षमता है यहाँ पर वो कम दिख रही है और बायर्स की क्षमता हमको ज्यादा दिख रही है। तो प्राइस को भी जो हम लोग देखेंगे अपसाइड में ही हमें देखना होगा। अब ये नहीं है कि आपने इस तरह से कैंडल्स को देखा, इनका एक पर्टिकुलर अपनी एक काउंटिंग होती है, उस काउंटिंग के बाद में हम ये डिसाइड कर पाते हैं सेलिंग या फिर बाइंग। अब प्राइस में अगर हमें बाइंग करनी है तो एक पर्टिकुलर लेवल भी निकालना होगा। ये तो चीज़ हमने सिर्फ volume से पढ़ी। अब हमें देखना है कि कल के दिन यानी कि फिफ्थ ऑफ जुलाई मैं बाइंग करनी थी, क्यों करनी है। यहाँ पर हम देख रहे हैं सिक्स ऑफ जुलाई बाइंग करनी क्यों करनी है। क्या ये कोई ऐसा लेवल है जहाँ से बाइंग करनी? हाँ, ये लेवल है, ये लाइफ टाइम हाई है। लाइफ टाइम हाई पर जब प्राइस हमारा पहुंचा है तो प्राइस की एक्टिविटी देखिए यहाँ पर किस तरह की हुई है, सबसे ज़्यादा हमारे यहाँ पर बायर्स है, देख पा रहे हैं। और प्राइस फिर से हमारा जो पहुंचा है हमारे एक लाइफ टाइम हाई के पास में पहुंच गया, यानी कि बाइंग करनी है, क्लियर है, कंफर्म है, लेवल कौन सा है, कंफर्म है। फिर से हम डे टाइम फ्रेम पर आए, हमने क्या किया, थर्टींथ ऑफ दिसंबर की हाई को मार्क कर लिया 2021। अब प्राइस में हमें देखना है सिर्फ और सिर्फ बाइंग को। देखिए यहाँ से प्राइस के अंदर की एक्टिविटीज को अब हमें रीड करना होगा। अभी हमने कहा ना, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर हमने वॉल्यूम्स को पढ़ लिया और सिर्फ सीधे पहुंच गए बाइंग करने के लिए, मैं बाइंग करनी बाइंग करनी, नहीं, हमारा लेवल है, हम उस लेवल पर ही बाइंग करेंगे। अब देखिए प्राइस ने यहाँ पर ये वाली जो ब्लैक वाली कैंडल बनाई, आप यहाँ से रीड करिए बिकॉज हमारा स्विंग है, यहाँ से आप रीड करिए क्या हो रहा है। प्राइस ने इस वाली एक कैंडल को अप साइड की तरफ ब्रेक कर दिया और जब हमारा प्राइस ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जून के ऊपर की तरफ निकला तो देखिए वॉल्यूम्स हमारी बढ़ने लग गई, लगातार वॉल्यूम्स बढ़ रही है। यहाँ पर देखिए ये एक लास्ट ब्लैक वाली कैंडल बनी और यहाँ से फिर से हमारा प्राइस अपसाइड की तरफ, और ये मेरा एक लाइफ टाइम हाई है। अब यहाँ से अगर प्राइस को नीचे की तरफ गिरना है अगर नीचे की तरफ गिरना है तो क्या करना चाहिए प्राइस को, हमारी ये वाली जो कैंडल जिसने कल अप साइड की तरफ सस्टेन नहीं किया था और नीचे की तरफ क्लोजिंग कर दी थी, यहाँ से प्राइस ने सीधे एक अप मूव दिखाया और हमारी लास्ट कैंडल फिफ्थ ऑफ जुलाई की कैंडल, इसने क्या किया, प्राइस ने अपनी रेंज के अंदर से ओपनिंग दी बट अप साइड की तरफ जाने की कोशिश की और यहाँ से प्राइस के अंदर क्या हुआ, रिजेक्शन हो गया। अब रिजेक्शन सीधे नीचे की तरफ प्राइस को ले आया। अब यहाँ से अगर प्राइस हमारा वीक है तो इसको क्या करना होगा, या तो हमारी फिफ्थ ऑफ जुलाई की कैंडल के नीचे आकर के ट्रेड करने लग जाए, तब तो हम मान लेंगे हाँ प्राइस हमारा वीक है, जो हमारा व्यू था सही नहीं है, हम एक नया व्यू बनाएंगे। या फिर क्या करना चाहिए था इसको, जो हमारी लास्ट टू लास्ट कैंडल थी ये वाली कैंडल, इसके ही नीचे आकर के क्लोज कर देता, मतलब नीचे की तरफ आज उसको ट्रेड करना था तो हमारी इस एक कैंडल के नीचे आकर के क्लोजिंग कर देता। 2526, ये सारी लेवल समझ में आए किस तरह से एक एक कैंडल का इंपॉर्टेंस, कोई भी एक ट्रेड में अगर एग्जीक्यूट करना है तो एक एक कैंडल्स को पढ़ना पड़ेगा, समझ बढ़ानी पड़ेगी प्राइस को लेकर के। जाहिर सी बात है शुरुआत में प्रॉब्लम होगी, प्रॉब्लम इन द सेंस हम कोई भी नया काम कर रहे हैं तो थोड़ा सा लगेगा अरे ये कैसे, ये कैसे, ये कैसे, लेकिन वही जब आप धीरे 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 करते चले जाओगे ना, प्रैक्टिस आपकी बनती चली जाएगी, दिमाग में जो थॉट्स हैं वो कम हो जाएंगे आना और आप सीधे उस काम के ऊपर फोकस कर पाओगे। शुरुआत में जब हम साइकिल चलाना सीखते हैं तो डर लगता है ना कि गिरे चोट लग जाएगी, या बाइक चलाना सीख रहे हैं ज़्यादा तेज़ नहीं चलानी वरना चोट लग जाएगी, तो आराम आराम से धीरे धीरे से उसको बस हम चलाना सीखते हैं। वैसे यहाँ पर है, जब आप इसकी शुरुआत करोगे तो जितना भी कंटेंट हम यहाँ पर अपलोड करते हैं, यूट्यूब पर अपलोड करते हैं, आप इसको देखो, समझो, पढ़ो, सीखो। शुरुआती फेज में बहुत हेल्प करेगा ये आपकी, बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा प्राइस एक्शंस को रीड करने की। अब यहाँ से प्राइस में अप साइड का मूव, हमने क्या बताया कि अगर गिरना है तो कम से कम फोर्थ ऑफ जुलाई की रेंज के अंदर आकर के प्राइस ट्रेड करने लग जाए या फिर फिफ्थ ऑफ जुलाई के नीचे की तरफ आकर के ट्रेड करने लग जाए। तो इन दोनों लाइन्स को हम यहाँ पर रखते हैं और इन वाली लाइन्स को हम लोग कर देते हैं डिलीट। अब हमने यहाँ पर क्या किया हुआ है, फोर्थ जुलाई की कैंडल का हाई मार्क कर लिया, इसका कलर हम कर देते हैं चेंज और इसको कर देते हैं थोड़ा सा डार्क। ओके, ये हमारी फोर्थ ऑफ जुलाई की कैंडल का हाई मार्क है। अब देखिए क्या किया है मार्केट ने, कल प्राइस हमारा 9:15 की कैंडल ने नीचे की तरफ आकर के क्लोजिंग की थी कल की मार्केट ने, और पूरे दिन प्राइस मेरा अपसाइड की तरफ रहा। और ये वाला जो लेवल है, अपसाइड का जो लेवल है हमारा लाइफ टाइम हाई, याद है थर्टीन्थ ऑफ जुलाई 2021, एग्जैक्ट जो हमको हमारी एंट्री मिली थी 2578.65, ये हमारा एंट्री का पॉइंट था 9:15 की कैंडल। अब देखिए 9:15 की कैंडल को और प्लस कल के हमारे लेवल के ऊपर क्लोजिंग किसने की थी हमारी इस वाली एक कैंडल की, मतलब कि इस एक कैंडल के नीचे प्राइस का जाना थोड़ा सा मुश्किल है। मतलब कि ये एक कैंडल ऐसी थी जहां पर प्राइस अपना स्विंग लगा सकता था। एंड स्टॉप लॉस जो हमारा इसके अंदर लगा एग्जैक्ट देखिए 2572.40, बिल्कुल 15 पैसे का फर्क है, 40 पर हमारा ये स्टॉप लॉस लग गया। तो ये हमारा एरिया बना। देखिए सारी एक्टिविटी जितनी भी हमने की है अपने डे टाइम फ्रेम की लेवल के पास में ही की है, ये नहीं है कि उससे दूर, मतलब जो भी हमारे एनालिसिस रहेगी डे टाइम फ्रेम पर, हमें उस एनालिसिस को अपने डे टाइम फ्रेम के लेवल से मैच करते हुए ही काम करना होगा।
ये नहीं है कि डे टाइम फ्रेम के लेवल्स तो मेरे यहाँ पर निकल और ट्रेड हम यहाँ पर एग्जीक्यूट कर रहे हैं, एसएल बड़ा हो जाएगा। ये वाले जो पॉइंट्स होते हैं ना, ये सेफ पॉइंट होंगे। तो एंट्री यहाँ पर और स्टॉप लॉस यहाँ पर। अब बारी आती है इसके अंदर हमने अपने टारगेट्स को किस तरह से लगाया। जो सबसे पहला हमारा टारगेट इसके अंदर था वो था ये वाली एक कैंडल। देखिए इसने कल छब्बीस सौ रुपये के लेवल पर अपना एक हाई लगाया था। अब इसके ऊपर अगर प्राइस को जाना है ना तो कौन कौन से लेवल्स होंगे हमारे, क्योंकि यहाँ पर देखिए कोई कैंडल्स हमको नहीं मिलेगी, तो यहाँ पर हमें क्या करना होगा, न्यूमेरिक नंबर्स को लेना पड़ेगा, राउंड नंबर्स को लेना पड़ेगा। इस तरह से नेचुरल नंबर्स का यूज करते हुए ही हम टारगेट, टारगेट्स को डिसाइड करेंगे। अब कोई कैंडल्स तो है नहीं यहाँ पर, तो हम किस तरह से एनालाइज करेंगे। तो यहाँ पर अब जरूरत पड़ती है हमको राउंड नंबर्स की, या फिर गैन कैलकुलेशन के बारे में आपने सुना होगा। नेचुरल नंबर्स की बहुत हेल्प करते हैं जब प्राइस हमारा लाइफ टाइम हाई पर होता है। अब यहाँ पर देखिए टू सिक्स डबल जीरो, कल भी ये भी देखिए न्यू लाइफ टाइम हाई, इसके पहले कोई प्राइस ने हाई नहीं लगाया था, बट प्राइस ने हाई कहाँ पर लगाया, टू सिक्स डबल जीरो, इसके पास में देखिए हाई लगाया हमारा। अब यहाँ इसके ऊपर अगर प्राइस को निकलना है तो कौन सा होगा, फिर नेक्स्ट नंबर जो हमको समझ में आया हमारी कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग छब्बीस सौ दस रुपए का। यहाँ पर मार्केट आई बट बिल्कुल भी इसने मौका नहीं दिया, प्राइस सीधे नीचे की तरफ गिर गया। और यहाँ से ऊपर की तरफ जब देखिए प्राइस हमारा जाने लगा, सीधे अपसाइड की तरफ जाने लगा, तो फिर से हमने अपना टारगेट स्ट्रेच कर दिया छब्बीस सौ बीस रुपये। थोड़ी देर में ही हमको हमारा ये वाला टारगेट पूरा मिल गया। इस तरह से हमने आज के सीमेंस को ट्रेड किया था। देखिए एक एक चीज़ कैसे हमने प्राइस को ट्रेड किया है। छब्बीस सौ बीस रुपये चालीस पैसे का ये टारगेट, चलिए इसको अंडरस्टैंड कर लीजिएगा। तो ओवरऑल ये अपनी एनालिसिस थी, यहाँ पर लिख देते हैं। एंड ओवरऑल ये अपना सेटअप था आज का। आई होप कि आपने समझा होगा और इसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश की होगी। अब इन सारे एनालिसिस से फ़र्क या फिर फ़ायदा ये पड़ता है ना कि डे टाइम फ्रेम पर हम एक तरह से कैंडल्स के कलर को जज कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हमने जज कर दिया कि डे टाइम फ्रेम पर रेड कैंडल नहीं बनेगी या फिर ग्रीन कैंडल ही बननी चाहिए, या रेड कैंडल ही बनेगी ब्लू कैंडल नहीं बननी चाहिए, या फिर आपकी बुलिश कैंडल नहीं बननी चाहिए। ऐसा नहीं है। हम एक तरह से एनालिसिस करते हैं, प्रोबेबिलिटी का गेम है पूरा का पूरा। मेरे अकॉर्डिंग आज के दिन मार्केट में, कल के भी दिन मार्केट में ग्रीन कैंडल फॉर्म होनी चाहिए थी। अगर हम किसी भी स्टॉक के अंदर बाइंग कर रहे हैं, बाइंग करें तो इसका मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं वो कैंडल हमको पॉजिटिव एक वे दिखा सकती है। अगर कैंडल मेरी पॉजिटिव तो कलर कौन सा होगा, तो ग्रीन कैंडल या फिर ब्लू, जो भी आपने सेट कर रखा है डिफॉल्ट में, कुल मिलाकर के एक पॉजिटिव कैंडल का कलर होगा। तो कल भी यही हमारा मानना था कि प्राइस में एक बुलिश कैंडल फॉर्म हो सकती है, और आज भी, और मार्केट ने वही किया। कल के दिन भी मार्केट ने एक अच्छा खासा हमको एक बुलिश मोमेंटम दिखाया था और आज के दिन तो दिखाया ही दिखाया। सीमेंस को आज हमने ट्रेड किया और इसने एक नया लाइफ टाइम हाई लगा दिया। तो आज के वीडियो हम लोग यहीं पर खत्म करते हैं और अब मिलते हैं कल के अपनी trading सेशन में नए स्टॉक्स के साथ में। So thanks, good bye and we will meet again.